आरक्षन के मुद्दे पर पटना हाई कोट ने गुरुवार को एक बड़ा फैसला सुनाया। बिहार सरकार को इस फैसले से तगड़ा जटका लगा है। चलिए जानते हैं क्या है पूरा मामला और क्यों इस फैसले ने बिहार की राजनीती में हलचल मचा दी है। बिहार में पिछले साल राज्य सरकार ने जातिगत जनगनना के आधार पर शिक्षन संस्थानों और सरकारी नौकरियों में S.C. सिंट, O.B.C. और E.B.C. को 50% से बढ़ाकर 65% आरक्षन देने का फैसला लिया था। लेकिन इस फैसले के खिलाफ भागवत शर्मा समेत कई याचिका करताओं ने हाई कोर्ट का दर्वाजा खटखटाया। बीते 11 मार्च को पटना हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस केवी चंदरन की बेंच ने सुनवाई पूरी कर फैसला सुरक्षित रख लिया था। हाई कोर्ट में हार क्यों मिली बिहार सरकार को? याचिका करता भागवत कुमार बनाम राज्य सरकार के मामले में याचिका करताओं की ओर से विशाल कुमार और अमित आनंद पेश हुए एड़ोकेट विशाल कुमार ने बताया कि मुख्य न्यायाधिश विनोज चंदरन और न्यायमूर्ती हरीश कुमार की खंट पीठ ने फैसला सुनाते हुए कहा कि राज्य सरकार का यह संशोधन भारतिय सम्विधान के अनुच्छेद 14, 15 और 16 का उलंगन है परसेंट कैप को तोड़ते हुए 65 परसेंट उसको जो है स्ट्राइक डाउन किया गया है बेसिकली स्ट्राइक डाउन इसलिए किया गया है क्योंकि प्रिविएसली भी सुप्रीम कोट ने 1292 में कहा गया था कि अब 50 परसेंट से ज्यादा रिजर्वेशन नहीं दे सकते हैं उस चीज को ध्यान में नहीं रखते हुए सिर्फ और सिफ कास्ट और सेंसर्वेशन के बेसिस पर इन्होंने रिजर्वेशन को 50 से 65 परसेंट किया था उसी चीज को हाई कोट ने आर्टिकल 14, 15 और आर्टिकल 16 का वायुलेशन बताते हुए स्ट्राइक डाउन किया है पटना उच्च न्यायाले की खंट पीठ ने बिहार पदों और सेवाओं में रिक्तियों का आरक्षन, संचोधन, अधिनियम, 2023 और बिहार, शैक्षनिक संस्थानों में प्रवेश में, आरक्षन, संचोधन, अधिनियम, 2023 को अधिकार छेत्र से बाहर बताते हुए रोक लग करते हैं. सुप्रीम कोर्ट में भी हार की संभावना, पटना हाई कोर्ट से मिली हार के बाद अब चर्चा है कि बिहार सरकार इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे सकती है. इस पर एडवोकेट विशाल कुमार का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट में भी बिहार सरका को हार का सामना करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट ने कई फैसलों में कहा है कि आरक्षन को 50% से ज्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता जब तक कोई खास कारण नहों में और इजुकेशन इंसिचोशन में तो उन लोगों को माननीय प्रिप्रवेशन नियाल में Care इसलिए उन्होंने कहा कि पचास से पैसट परसंट का रिजर्वेशन करना कहीं भी कॉंसिचूशन के प्रिंसिपल्स को या प्रिवियस जज्जमेंट जो आया है 1992 में इंदरा साहनी का उसको स्टेंड नहीं करता है। इसलिए ये गलत है। Supreme Court इस फैसले पर कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी। इसलिए ज़्यादा उमीद यही है कि Supreme Court इस जज्जमेंट में किसी तरीके का इंटरफेरेंस नहीं करेगी। बाकि देखते हैं आगे क्या संभव है। कैसे हुआ आननफानन में फैसला। मुक्यमंत्री नीतीश कुमार ने 7 नवंबर 2023 को विधान सभा में घोशना करते हुए कहा कि सरकार बिहार में आरक्षन के दाइरे को बढ़ाएगी। इसके बाद इसे शीद कालीन सत्र के चोथे दिन 9 नवंबर को विधान मंडल के दोनों सदनों से पारित भी कर दिया गया था। दोस्तों, यह फैसला बिहार की राजनीती में एक बड़ा मोर साबित हो सकता है। देखना होगा की आगे क्या होता है और बिहार सरकार इस फैसले के खिलाफ क्या कदम उठाती है। लोकल 18 के लिए पटना से सच्चिदानंद की रिपोर्ट